Assalamu alaikum, my name is Anas Hashim and welcome back to Conceptual Science. So today we are going to talk about GERD, that is also known as gastroesophageal reflux diseases. ठीक है, तो GERD का दूसरा नाम ये भी हो सकता है कि reflux esophagitis भी कहा जाता है इसे, और reflux esophagitis इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी डेफिनेशन इस चीज़ पे सूट करती है। So what is this definition? मैं आपको सिर्फ नाम का मतलब समझाऊंगा, डेफिनेशन आपको खुद समझ आ जाएगी। So first word is reflux. Reflux क्या कहते हैं? किसी भी चीज़ को ऊपर उभर आना, बाहर आ जाना, ठीक है। सो बेसिकली होता भी यही है इसमें। अगर मैं यहाँ देखूँ इसकी Pathogenesis में, तो स्टमक है ये आपका, ये स्टमक बनाया फॉर जस्ट सेइंग, ये स्टमक है। स्टमक के अंदर क्या मौजूद होता है? एसिड, ठीक है, एसिड। इसके अलावा और क्या चीज़ें मौजूद होती हैं इसके अंदर? पेप्सिन मौजूद होता है, ठीक है। और क्या होता है, ये पूरा इसका कंटेंट जो होता है वो क्या होता है? एसिडिक कंटेंट होता है, पीएच उसकी कम होती है। अगर ये कंटेंट यहाँ से निकल के ऊपर आ जाए, esophagus में आ जाए, तो क्या होगा? Esophagus रप्चर होगा, डैमेज होगा, इन्फ्लेमेशन होगी। सो रिफ्लक्स हुआ है एसिड, जिससे इन्फ्लेमेशन हुई है esophagus की, तो रिफ्लक्स एसोफेजाइटिस, टिस हमेशा आता है इन्फ्लेमेशन में, तो reflux esophagitis is GERD, that is gastro esophageal reflux disease. अब ये डिजीज कैसे बन जाता है, इसमें मसला क्या आता है, वो हम आगे आगे जाते जाते पढ़ते जाएंगे, लेकिन पहले मैं आपको समझा दूं कंप्लीट Pathogenesis कि इसमें होता क्या है। डेफिनेशन समझ आ गई, Pathogenesis देखते हैं कि ये आपके पास esophagus था, आगे जाके लोअर इसोफेजल स्फिंक्टर के बाद आगे जाके चेंज हो जाता है किसमें? स्टमक में, ठीक है। ट्यूब सेम ही है जो कि आगे जाके स्टमक में चेंज हो रही है। लोअर इसोफेजल स्फिंक्टर जो है उसका काम क्या होता है? कॉन्ट्रैक्ट होना, रिलैक्स होना, कॉन्ट्रैक्ट होना, रिलैक्स होना। लास्ट डिजीज में हमने पढ़ा था एक्लेजिया में, एचलेजिया जिसको हम कहते हैं, जो भी कह सकते हैं, उसमें क्या हो रहा था? लोअर इसोफेजल स्फिंक्टर जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होकर रह गया था, खुल नहीं रहा था, जिसकी वजह से हमारी जो esophagus थी वो फैल गई थी, एनलार्ज हो गई थी, क्योंकि आगे जो कंटेंट था वो आगे पास नहीं हो पा रहा था। यहां बिल्कुल उसका अपोजिट है। यहाँ लोअर इसोफेजल स्फिंक्टर जो है जिसको कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए वो कॉन्ट्रैक्ट हो ही नहीं रहा, वो रिलैक्स का रिलैक्स ही है after the content goes into the stomach. अब कंटेंट जो है वो यहाँ से फूड यहाँ से चला गया स्टमक में, यहाँ एसिड बनना शुरू हो गया, लेकिन ये बंद ही नहीं हुआ। जब ये बंद नहीं होगा क्योंकि lower esophageal sphincter is not functional, इसकी अपनी टोन नहीं रही, तो क्या होगा? कंटेंट ऊपर आएगा, रिफ्लक्स होगा। जब कंटेंट यहाँ पे ऊपर आएगा तो एसिड यहाँ टच होगा, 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 क्या होगा? इन्फ्लेमेशन होगी। इन्फ्लेमेशन की वजह से क्या होगा? यहाँ पे आपके पास न्यूट्रोफिल्स आएंगे, आपके पास हो सकता है रप्चर हो जाए, ब्लड लॉस हो, क्रॉनिक ब्लीड हो, जिसकी वजह से एनीमिया भी हो सकता है, वो आगे जाके हम क्लिनिकल फीचर्स में पढ़ेंगे, लेकिन फॉर एग्जांपल अभी बता रहा हूँ क्या क्या हो सकता है। इन्फ्लेमेशन होगी, एडीमा होगा, सही है, ये सारी चीजें होंगी।
अच्छा, acid from stomach reflux upward in oesophagus. Pathogenesis आपको समझ आ गई कि होता क्या है, स्टमक का कंटेंट ऊपर आ जाता है। कॉजेस क्या हो सकती हैं? नंबर 1 कॉज तो यही है कि लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर जो है इसका जो टोन है, यानी कि इसकी जो कॉन्ट्रैक्ट होने की पावर है वो खत्म हो जाती होगी। और वो कैसे होती होगी, तो कॉजेस देख लेते हैं। Lower oesophageal sphincter is less tone, यानी इसकी टोन जाया हो गई, खत्म हो गई है, due to hypothyroidism, due to central nervous system depressants, जिसमें ट्राईसाइक्लिन्स वगैरह हम यूज कर रहे होते हैं, एंटी डिप्रेसेंट्स यूज कर रहे होते हैं, फैट डाइट, ओबेसिटी, प्रेगनेंसी, ये तीनों चीजें यहाँ पे शामिल है, टोबैको, अल्कोहल, ये सब के मैकेनिज्म आपको समझने की जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ ये याद रखना है कि कौन सी चीजें हैं जो लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर की टोन को खराब कर रहे हैं, क्योंकि असल काम लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर का है, ठीक है। अगर ये चीजें होंगी तो लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर क्या हो सकता है, लेस टोन हो सकता है, खराब हो सकता है, इसका फंक्शनल खराब हो सकता है, जिसकी वजह से आपको एट the end क्या हो सकता है, GERD यानी कि एसिड रिफ्लक्स होगा। Number 2 is sliding hiatal hernia. अच्छा, स्लाइडिंग hiatal hernia या hiatal hernia एक इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है जो कि एग्जाम्स में बहुत पूछा जाता है। सो दो टाइप्स के हर्नियाज होते हैं। Number 1 is sliding hiatal hernia and number 2 is rolling hiatal hernia. सही है। रोलिंग और स्लाइडिंग में बेसिकली फर्क क्या है मैं अभी आपको समझा देता हूँ। ये रहा आपके पास esophagus, ये स्टमक, बीच में क्या होता है आपको याद होगा डायफ्राम। हमारे यहाँ पे डायफ्राम होता है ना, डायफ्राम के नीचे आपके पास सारे स्टमक कंटेंट्स, इसके ऊपर हमारे पास क्या होता है, लंग्स होता है, ठीक है, esophagus गुजर रहा होता है, एओर्टा गुजर रही होती है। सो esophagus एक हाइटस में से गुजर रहा होता है इस डायफ्राम के। अगर तो आपका ये स्टमक यहाँ से हर्निएट होकर ऊपर आ जाए, हर्निया आपको पता है ना, प्रोट्रूड करके बाहर निकल आना, तो अगर आपका स्टमक जो है यहाँ से हर्निएट होकर हाइटस से ऊपर आ जाए तो क्या होगा, तो होगा ये जो लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर जो यहाँ पर है उसका फंक्शन लॉस हो जाएगा, क्योंकि स्टमक जो है वो ऊपर आ चुका है। अब स्टमक में बनने वाला जितना भी एसिड है, सही है, वो डायरेक्टली esophagus में जा सकता है, और जब एसिड वापस esophagus में आएगा तो इसोफेजाइटिस और रिफ्लक्स की वजह से। So this type of hernia is called sliding hiatal hernia. There is another type of hernia that is rolling hiatal hernia. उसमें बेसिकली होता क्या है, उसमें हर्निएट स्टमक यहाँ से नहीं होता, हर्निएट वो यहाँ से होता है, यहाँ से हो जाता है, ठीक है, जो कि esophagus के बाहर है, तो उसको हम पैरा esophagus कहते हैं, esophagus के बाहर। So these are the two types of hernia. Now you know about the causes, let's discuss about the clinical features and diagnosis and the treatment of GERD. Moving forward to clinical features, clinical features देख लेते हैं कि किस कंडीशंस के साथ हमारे पास पेशेंट आएगा इन क्लिनिक्स। सबसे पहली चीज़ तो हार्ट बर्न ऑन बेंडिंग और लाइंग डाउन, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक ये पॉइंट और एक हमारे पास वाटर ब्रश पॉइंट और एक चेस्ट पेन जो कि मिमिक कर रहा होता है हार्ट अटैक को, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले एक जलन होगी, बहुत कॉमन है ये चीज़ कि लोग बोलते हैं हमें जलन हो रही है, एसिडिटी हो रही है, हार्ट बर्न हो रहा है, ठीक है। तो ये बहुत कॉमन साइन है गैस्ट्रो इसोफेजियल का, क्योंकि इसमें बेसिकली रिफ्लक्स जो एसिड का हो रहा है वो एक बर्निंग सेंसेशन देता है आपको, जिसकी वजह से इन्फ्लेमेशन भी हो रही है ऑब्वियसली।
और ज़्यादातर बेंडिंग और लाइंग डाउन की तरफ हो रहा है। तो इसको अगर कोई मुझे समझा सके कमेंट्स में भी तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं खुद भी समझा देता हूँ। जब आप बेंड होते हैं तो स्टमक क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है, जिसकी वजह से ज़्यादा प्रेशर लगता है और एसिड ज़्यादा ऊपर तेज़ी से रिफ्लक्स होता है, जिसकी वजह से जो हार्ट बर्न जो है वो तेज़ हो जाता है, बढ़ जाता है ऑन बेंडिंग और lying down. Another point is dysphagia. Now why there is a dysphagia? Dysphagia कहते किसे हैं? Difficulty in swallowing. अब आप देखें, ये आपके पास esophagus था, ठीक है। जब यहाँ पे एसिड रिफ्लक्स होगा तो एसिड की वजह से क्या होगा, यहाँ पे इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन के बाद क्या होगा, न्यूट्रोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स के बाद एडीमा, एडीमा के बाद क्या होगा, स्वेलोइंग करीब करीब आ जाएगा। अब जो उसका ल्यूमिन है वो क्या हो जाएगा, स्वेलो हो जाएगा, करीब करीब स्वेलोइंग हो जाएगी तो करीब करीब आ जाएगा, ठीक है ना। तो अब इसमें क्या होना शुरू हो जाएगी, ऑब्स्ट्रक्शन होना शुरू हो जाएगी। जब फूड आएगा तो फंसना शुरू हो जाएगा। अब जब फूड फंसेगा तो ये कौन सी कंडीशन है, डिस्फेजिया है। Next is water brash. Water brash या एसिड ब्रश दोनों कह सकते हैं। मुंह में पानी आना। होता क्या है, जब एसिड रिफ्लक्स होता है तो हमारे जब गलेट में आते हैं यानी कि थ्रोट वगैरह में आ जाता है, इसकी वजह से क्या होता है, सलाइवेशन शुरू हो जाती है, ठीक है। ऑन सिग्नल्स, सिग्नल्स शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से सलाइवेशन शुरू हो जाती है और मुंह में पानी भरा आता है, जिसको हम वाटर ब्रश कंडीशन कहते हैं। That is most common in esophagus, gastroesophageal reflux. Another thing is chest pain that mimics heart attack. It is an atypical symptom, ठीक है, जो कि स्पेसिफिकली इसके बारे में कुछ खास बताता नहीं है, लेकिन ये एटिपिकली इसमें प्रेजेंट होता है और हार्ट अटैक को मिमिक करता है। तो अगर हार्ट अटैक का कोई पेशेंट है तो हम उसे डिस्प्रिन दे देंगे ताकि उसका ब्लड जो है वो कोगुलेट ना हो, और अगर गैस्ट्रो इसोफेजल का होगा तो उसके ऊपर डिस्प्रिन असर नहीं करेगी। उसके लिए हमें क्या देना पड़ेगा, पीपीआई देना पड़ेगा, जो कि मैं डायग्नोसिस में भी आपको बताता हूँ। इसके अलावा एजमा और क्रॉनिक कफ भी पाया जा सकता है। अब now why asthma, आपको याद होगा esophagus यहाँ पर था, इससे पहले यहाँ पे एक स्लिट था जिसको हम एपिग्लॉटिस कहते हैं, और आगे क्या होता है, ट्रेकिया होता है, ठीक है। तो अगर एसिड रिफ्लक्स हो रहा है तो हो सकता है जो एसिड है वो ट्रेकिया में भी जाए, जिसकी वजह से वो क्या करेगा, थोड़ा बहुत ट्रेकिया को भी डैमेज करेगा। और जब इरिटेशन होगी तो एजमा एडल्ट ऑनसेट, not जो बचपन से होता हुआ आ रहा है, ये एडल्ट ऑनसेट वाला एजमा इसमें पाया जाता है। क्रॉनिक कफ भी जाहिर है, जब आपके पास ऑब्स्ट्रक्शन होगी तो क्या होगा, कफ होना शुरू हो जाएगा, जिसकी वजह से क्रॉनिक कफ में भी कन्वर्ट हो जाता है gastro oesophageal reflux. Another thing is dental erosion. Now why dental erosion? Again वही थिंग, जब एसिड ऊपर तक आएगा तो सलाइवेशन शुरू होगी, यहाँ पे एसिड जो है बढ़ना शुरू हो जाएगा, जिसकी वजह से इनेमल जो है वो डिस्टर्ब होगा, जो उसके इरोजन शुरू हो जाएंगे, जिसकी वजह से डेंटल इरोजन्स भी बहुत ज़्यादा कॉमन है। Last thing is anaemia. Anaemia भी देखा जा सकता है। Now why anaemia? Let's for example say here is your oesophagus, ठीक है, यहाँ पे रप्चर हुआ, रप्चर की वजह से क्या होगा, आपकी ब्लड वेसल्स डैमेज होंगी, तो लीकिंग क्या होगी, ब्लड का लीक होना शुरू होगा, ब्लड लीक होना शुरू होगा। और जो अगर ये लंबे टाइम तक रहेगा तो क्या होगा, क्रॉनिक ब्लड लॉस होगा, क्रॉनिक ब्लड लॉस में आपके पास एनीमिया आ जाएगा, ठीक है। So these are the clinical features of a patient of GERD. Clinical features देखिए, आपको डिटेक्ट हो रहा है कि आपके दिमाग में आ रहा है अच्छा इसकी हिस्ट्री मैंने देख ली, हो सकता है ये GERD का पेशेंट होगा। सबसे पहला काम आप डायग्नोसिस में क्या करेंगे, आप उसको दे देंगे PPI, proton pump inhibitors. Proton pump inhibitors में भी सबसे कॉमन कौन सा है? ओमिप्राजोल, जो कि हम बहुत कॉमनली यूज करते हैं, ड्रग बहुत कॉमन है। पीपीआई क्या करेगा? वो उसको हेल्प करेगा उसकी कंडीशन को बेहतर करने में, ठीक है। पीपीआई का फंक्शन मेनली क्या होता है? ये हाइड्रोजन और पोटेशियम के दरमियान का जो पंप होता है, एटीपीएस पंप होता है, उसको इनहिबिट करता है, रिड्यूस करता है गैस्ट्रिक एसिड को, ठीक है। अगर पीपीआई से फर्क नहीं पड़ता तो नेक्स्ट कंडीशन आपकी क्या होगी? एंडोस्कोपी। आप एंडोस्कोपी करके कंफर्म करेंगे कि कोई और मसला तो नहीं है। एंडोस्कोपी में आप क्या देखेंगे? अल्सरेशन देखेंगे, आप इन्फ्लेमेशन देखेंगे, इसोफेजाइटिस देखेंगे इसमें, ठीक है। अगर एंडोस्कोपी भी नॉर्मल आपको मिलती है तो नेक्स्ट स्टेप आपका क्या होगा? मोनोमेट्री होगा। मोनोमेट्री में बेसिकली आप क्या करते हैं? esophagus की मोटिलिटी चेक करते हैं, लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर की टोन चेक करते हैं। अगर मोनोमेट्री भी क्लियर आती है so last step, final step, जो कि सबसे बेहतरीन रिजल्ट आपको बताएगा, that is pH monitoring for 24 hours। 24 घंटे आपको पीएच देखना है कि पीएच की तादाद कितनी होती है। पीएच कम हो रहा है तो इसका मतलब आपके पास डायग्नोसिस कंफर्म हो जाएगी किसकी? Gastro oesophageal reflux disease की। So moving forward to treatment, अब इस तरह के पेशेंट में क्या किया जाए, कौन सी ट्रीटमेंट होगी? तो पहली ट्रीटमेंट तो पीपीआई लिखी हुई है ऑब्वियसली, लेकिन उससे पहले सबसे पहला काम होना चाहिए डाइट कंट्रोल। हमने क्या पढ़ा? टोबैको की वजह से, अल्कोहल की वजह से, या फिर आपने देखा होगा जो लोग रात में खाना खा के फ़ौरन सो जाते हैं या लेट नाइट खाना खाते हैं, गैस्ट्रिक एम्प्टिंग नहीं होती, यानी कि आपका स्टमक खाली नहीं हुआ और आप सो गए, ले डाउन कर गए, तो क्या होता है? रिफ्लक्स होना शुरू हो जाएगा खाना। तो सबसे पहले तो आपने डाइट कंट्रोल करनी है, हेल्दी लाइफस्टाइल करना होगा, ठीक है। सबसे पहले आपने रिकमेंडेशन ये देनी है। नेक्स्ट स्टेप आपका होगा पीपीआई, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर, जो कि सबसे बेस्ट फंक्शन करता है इन GERD. उसमें भी मोस्ट कॉमन आपके पास ओमिप्राजोल है, लेंसोप्राजोल है और इसोमिप्राजोल है, जो कि आप यूज करते हैं। अगर ये फंक्शन नहीं करता तो आपके पास इसके अलावा, अगर ये पीपीआई पे रिस्पॉन्ड नहीं करता तो आपका नेक्स्ट स्टेप होना चाहिए सर्जिकल फंडोप्लिकेशन, जो कि मैं बताता हूँ अभी क्या होता है। पीपीआई के अलावा आप इसके अलावा H2 receptor antagonist भी यूज कर सकते हैं। Now what is H2 receptor antagonist? ये बेसिकली क्या करता है? हिस्टामिन को ब्लॉक करता है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, एसिडिक गैस्ट्रिक एसिड नहीं बनता, गैस्ट्रिन नहीं बनता, ठीक है। तो इसमें भी तीन ड्रग्स हैं, सिमेटिडीन, रेनिटिडीन और फेमोटिडीन, जो कि मोस्ट कॉमनली यूज होते हैं। इसमें आपको याद रखना है सिमेटिडीन जो है इसमें गायनिकोमेस्टेशिया होता है, ठीक है। गायनिकोमेस्टेशिया ये आपने कॉमन याद रखना है, जो कि मोस्ट कॉमनली पूछा जाता है। नाउ अगर पीपीआई पे रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा पेशेंट, आप क्या करेंगे? Surgical fundoplication. इसमें बेसिकली क्या होता है, ये esophagus है, यहां से आगे स्टमक, ठीक है। इसका जो फंडस पार्ट है, <coughs> फंडस पार्ट को आपको रैप करवाना होता है esophagus के पास, यानी फंडस को रैप करवाते हैं esophagus के पास। ये एक सर्जिकल प्रोसीजर है तो इसको ज़्यादा आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये पता होना चाहिए कि अगर पीपीआई पे रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा तो फिर आप सर्जिकल की तरफ जाएंगे, या तो फिर आपकी जो GERD की कंडीशन है वो मजीद ख़राब होती जा रही है, जो कि ख़राब होने के बाद बैरेट esophagus कंडीशन कॉज करेगी, जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बात करेंगे। So that's all about GERD and its treatment. I hope you like the video. Please subscribe and share with your friends. Thank you.